विस्की में विष्णु बसे, विस्की में विष्णु बसे, रम में श्री राम, जिनमें माता जानकी और ठर्रे में हनुमान सियावर रामचंद्र की।
नमस्कार। एक बहुत ही संस्कारी और धार्मिक पार्टी भारतीय जनता पार्टी को एक नया नेता मिला है, नरेश अग्रवाल, उसकी उन्हें मुबारक हो। दरअसल नरेश अग्रवाल जो हैं वो तीर्थ यात्री हैं और अंग्रेजी की एक कविता है पिलग्रिम्स प्रोग्रेस। ये किस ज़माने में कांग्रेस में हुआ करते थे, फिर ये राष्ट्रीय लोकतांत्रिक कांग्रेस में आए, फिर ये समाजवादी पार्टी में गए, उसके बाद ये बहुजन समाज पार्टी में गए, फिर भारतीय जनता पार्टी की जो मिली-जुली सरकार बनी वहाँ पर, जिसमें कल्याण सिंह भी एक ज़माने में मुख्यमंत्री रहे, राजनाथ सिंह भी रहे, उसमें भी ये मंत्री रहे हैं। उसके बाद फिर से ये समाजवादी पार्टी में गए, बीएसपी में भी गए और अब अंत में भारतीय जनता पार्टी में आ गए हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि भारतीय जनता पार्टी पार्टी नहीं है, एक तीर्थ है। यहाँ आकर हर कोई शुद्ध हो जाता है। बहरहाल भारतीय जनता पार्टी को नरेश अग्रवाल मुबारक। हम अपने कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। 9 मार्च को करीब 12,000 किसान और आदिवासी नासिक से चले और मुंबई की तरफ बढ़े। 11 मार्च तक वो चलते ही रहे, बीच-बीच में लोग आते रहे, उनसे मिलते रहे, संख्या बढ़ती गई उनकी, और जब तक वो मुंबई पहुंचे करीब 50,000 किसान और आदिवासी वहां पहुंच चुके थे। एक बात बता दें, बॉलीवुड की किसी भी हस्ती ने, किसी भी सदी के महानायक ने या किसी भी देश के बेटे ने जो देश की मिट्टी से टाइलें बनाता हो, या किसी भी ऐसे शख्स ने जो कश्मीर के लिए रोता हो, अवार्ड वापसी की मतलब निंदा करता हो, हाँ, कोई भी एक शब्द नहीं बोला, कोई भी इनके फेवर में नहीं आया, कोई भी खड़ा नहीं हुआ एक भी शब्द किसानों के लिए। उनका कहना था उनके कर्जे माफ़ किए जाएं। जून 2017 में अनाउंस हो गया था कि मतलब पार्ट लोन वेवर, कुछ हिस्से में उनके कर्जे माफ़ कर दिए जाएंगे। तो इसलिए ये पूछा गया कि दोबारा से कर्जे क्यों माफ़ किए जाएं, क्योंकि 1.5 लाख करोड़ ऐसे कर्जे थे जो माफ़ होने थे 60 लाख किसानों के, लेकिन वो लाल फीताशाही, नौकरशाही, टेक्निकल ग्लिचेस, इन तमाम कारणों की वजह से वो कर्जे माफ़ नहीं हो पाए और एक भी पैसा इन किसानों को नहीं मिला। दूसरी इनकी मांग थी कि ये complete transfer of forest land, कि जिस ज़मीन पर ये लोग बसते हैं, आदिवासी भी बहुत थे उसमें, वो इनके नाम पर की जाए और इस ज़मीन को जो वो जोतते आ रहे हैं सदियों से और बहुत सालों से, इनके पुरखे भी करते आ रहे हैं, वो इनके नाम पर हो। तो उससे ये कम्युनिस्ट पार्टी वालों ने नारा भी एक बनाया था, जो धरती को जोते बोए वो धरती का मालिक है, वगैरह वगैरह।
फॉरेन लैंड राइट्स एक्ट 2006, उसके मुताबिक ये कानून है, उसके मुताबिक all the forest land should have been passed on to farmers who cultivated, but more than a decade has gone by and they haven't received what they were promised. Forest land का जो एक्ट था, फॉरेस्ट लैंड राइट्स का एक्ट 2006, इसके मुताबिक ये कब की ज़मीन उनको दे दी जानी चाहिए थी, लेकिन 11 साल से ज़्यादा का समय हो गया है, उनको ज़मीनें नहीं मिली। एक कारण ये भी था कि नासिक से मुंबई का बहुत बड़ा मार्च हुआ। उसके अलावा Swaminathan Commission की जो रिपोर्ट है उसको इम्प्लीमेंट करने की, उसका क्रियान्वयन करने की मांग की गई, जो पहले भी होती गई है, होती रही है। लेकिन हम पहले ये समझ लें कि Swaminathan Commission कहता क्या है। इनका ये कहना है Swaminathan Commission का कि हर किसान को ये एक अजम्पशन होनी चाहिए, ये मानकर चलना चाहिए हर किसान के लिए कि पानी, ज़मीन और जो दूसरे संसाधन है ज़मीन के, उस पर उसका हक है, उस, उस पर, उस तक उसकी पहुंच है। उसके अलावा लोन, उसके अलावा इंश्योरेंस और उसके अलावा टेक्नोलॉजी, ये भी किसान की पहुंच में होने चाहिए, वरना सदियों से वही पुरानी खेती की तकनीक चलती आएगी और वही हो भी रहा है इस वक्त। खेती को पुनर्विष्कृत करना पड़ेगा, रीइन्वेंट करना पड़ेगा, तब जाकर किसान की हालत भी सुधरेगी। सिर्फ लोन वेवर से नहीं सुधरेगी, सिर्फ कर्जे माफ़ करने से नहीं सुधरेगी। चौधरी चरण सिंह हमारे यहाँ एक प्रधानमंत्री हुए हैं, वो किसान नेता थे पश्चिमी उत्तर प्रदेश से, और वहाँ गन्ने की खेती बहुत होती है। तो एक दफ़े गन्ना किसानों की जो बैलगाड़ियाँ थी वो लदी हुई खड़ी थी गन्ना मिल के आगे, ये बहुत दिनों से लगी हुई थी, लेकिन जो फैक्ट्री वाले थे, गन्ना मिल वाले थे, वो ले नहीं रहे थे। तो किसान सारे चौधरी चरण सिंह के पास पहुंचे कि हमारा गन्ना मिल वाले नहीं ले रहे हैं, हम क्या करें, कहाँ रखें इसे। तो चौधरी साहब ने सुना है, अपनी टोपी उतार दी, वो बोले यहाँ रखो, तुमसे कितनी दफ़े कहा है कि सिर्फ गन्ना मत उगाया करो और फसलें भी उगाओ। इसमें बहुत बड़ी नसीहत थी। लेकिन जो जो सरकारें आई हैं उन्होंने विकास का एक ऐसा मॉडल चुना है जो सिर्फ औद्योगिक घरानों पर निर्भर करता है, और जो छोटे मझोले उद्योग थे उनकी तो कमर टूट ही चुकी है, उनकी परवाह भी नहीं करते जो मौजूदा सरकार वाले हैं, और स्वरोजगार की बात करते हैं बेशक पकौड़े बेचने की, लेकिन जो खेती है, जो कृषि है, उसकी तरफ ध्यान बिल्कुल नहीं गया है। बहरहाल ये किसान जब मुंबई पहुंचे तो मैं आपको बताऊं, ये अपने आप में एक बहुत बेहतरीन नज़ारा था देखने वाला कि थाने में वहाँ के जो रेजिडेंट थे, वहाँ के जो निवासी थे, वो बाहर आए, इन लोगों को पानी ऑफर किया, चप्पलें, सबके पाँव में बिवाइयाँ पड़ी हुई थी, पाँव फट गए थे, खून निकल रहा था, इनको चप्पलें दी और खाना दिया। बहुत सारे किसानों ने मना कर दिया लेने से, लेकिन कुछ ने लिया भी। उसके बाद मुंबई में इतनी सारी संस्थाएं थी नागरिकों की, जिन्होंने नाश्ते का प्रबंध कर रखा था, क्योंकि किसानों को मालूम था कि अगले दिन बच्चों के बोर्ड के इम्तहान हैं, उनकी वजह से, उनकी मार्च की वजह से बोर्ड के इम्तहान में बच्चे सही समय पर स्कूल पहुँच पाएँ अपने, उसमें खलल ना पड़े, इसलिए थके होने के बावजूद रात को चलकर ये आज़ाद मैदान पहुँचे। सिखों ने लंगर लगाए, मुसलमानों ने खाने का इंतज़ाम किया, नागरिक साथ खड़े रहे। साथ ही में ये जो किसान थे और आदिवासी थे, इन्होंने एक सबक सिखाया है देश को और ख़ासकर हमारे नेताओं को कि अनुशासन क्या होता है। गले में भगवा पहनकर डंडे चलाना और सरेआम लोगों को पीटना गुंडागर्दी ही है। भगवे से वो धार्मिक गुंडागर्दी नहीं हो जाती, गुंडागर्दी गुंडागर्दी ही रहती है। जेसी जेसीबी मशीन लगाकर कि कोई मूर्ति गिराना, किसी मूर्ति के मुंह पर कालिख पोत देना, किसी मूर्ति को तोड़ देना, ये सब इन किसानों ने सिखाया है कि किसी एक मैच्योर डेमोक्रेसी में अनुशासित जो प्रोटेस्ट होते हैं, जो बिल्कुल अनुशासन के साथ अपना विरोध जाहिर करना होता है, वो कैसे किया जाता है। बहरहाल Swaminathan Commission की बात चल रही थी, उन्होंने और भी बहुत सी रिकमेंडेशंस करी हैं। उनका ये कहना है स्वामीनाथन साहब का, मैं आपको बताऊं, Swaminathan Commission ने नवंबर 18 2004 से लेकर अभी तक पांच रिपोर्ट्स गवर्नमेंट को सौंपी है और इनका कहना है कि faster and more inclusive growth, किसानों को मुख्य धारा में शामिल किया जाए। कहने को हम अन्नदाता कह देते हैं, हमारे प्रधान सेवक तो पार्लियामेंट की कैंटीन में सस्ता खाना खाकर कमेंट भी लिख कर आए थे। आ, क्या क्या लिखा था उन्होंने? अन्नदाता सुखी भव, मतलब जुमलेबाजी वही, लेकिन ध्यान नहीं है किसानों पर, ध्यान बड़े औद्योगिक घरानों पर है। कमीशन जो है Swaminathan Commission, उसकी ऑब्जर्वेशंस यही थी कि किसानों का हक होना चाहिए ज़मीन पर, पानी पर, बायो रिसोर्सेज पर, कर्ज़ों पर और इंश्योरेंस पर, टेक्नोलॉजी पर, नॉलेज मैनेजमेंट, ज्ञान और चाहिए, और मार्केट्स पर। अगर 40 पैसे किलो में कोई प्याज खरीदता है और आपके किचन तक वो 20 रुपए किलो में पहुंचता है, तो आप कल्पना कर सकते हैं कि किसान को कितना मिला और यहाँ कितना मिला। एमएसपी को लेकर, मिनिमम सपोर्ट प्राइस को लेकर ये एक और उनकी मांग भी थी। बहरहाल देखने की बात यह है कि अब सरकार वादा तो कर चुकी है इनसे कि जून तक ये सारी मांगें पूरी हो जाएंगी उनकी, उनको जो कर्जे माफ़ करने हैं वो भी हो जाएगा, ज़मीनें भी उनके नाम पर ट्रांसफ़र कर दी जाएंगी। देखना ये है कि ऐसा होता है या नहीं होता, क्योंकि पहले भी ऐसा नहीं हुआ था। तीसरी बात, अभी वो स्थिति आने में वक्त लगेगा कि जब नासिक में ये किसान इकट्ठे हुए थे मुंबई आने के लिए, कायदे से जो वहाँ के मुख्य सेवक हैं प्रदेश के, Devendra Fadnavis, उनको किसानों से मिलने जाना चाहिए था।
आप वोट उनसे लेते हैं, आप उनका जितना वो नमक भी खरीदते हैं उसमें भी एक जीएसटी होता है, टैक्स भी लेते हैं। अगर वो इकट्ठे हुए हैं तो आपको उनसे मिलने जाना चाहिए था। आप वैसे खुद को जनसेवक कहते हैं, और अगर उनकी मांगें माननी ही थी तो इनको इतना लंबा सफ़र क्यों करवाया? इसमें भी ऐंठ है, सत्ता की ऐंठ है। और एक मोहतरमा है मरहूम पूनम महाजन, मरहूम प्रमोद महाजन की बेटी, वो तो अजीबोगरीब बातें, मतलब अर्बन गुरिल्लाज और माओइस्ट अर्बन गुरिल्लाज इस ढंग के भी शब्द इस्तेमाल करती हैं। अब वो वापस चली गई हैं अपने दड़बे में, आराम वाले दड़बे में, बिल्कुल लग्जरी लिविंग में। देखते हैं Devendra Fadnavis अपने वादों पर खरे उतरते हैं या नहीं उतरते। ये शर्मनाक नज़ारा जो आपने देखा, ये 24 जनवरी सन 2009 में हुआ और मैंगलोर के एक पब, एमनीशिया नाम के पब में हुआ, जो बालमाटा के इलाके में है। पब में करीब 40 लोग, 40 गुंडे श्री राम के नाम पर घुस आए और वहाँ जो महिलाएं बैठी थी, जिन्होंने लंच ऑर्डर कर रखे थे और भी लोग थे वहाँ पर, उनको पीटना शुरू कर दिया। उसके बाद ये सारी घटना टेलीविज़न पर दिखी। उसके कुछ ही दिनों बाद ये Pramod Muthalik जो नेता हैं वो बीजेपी में शामिल हो गए, लेकिन कुछ ही घंटों में उनको बाहर भी कर दिया गया बीजेपी से, क्योंकि बीजेपी को शर्मिंदगी हुई थी उस वक्त, वो सत्ता में नहीं थी। अब सत्ता में है, अब नरेश अग्रवाल को भी ले लिया है, कोई शर्मिंदगी नहीं हुई है। ये वही Pramod Muthalik हैं जिन्होंने ये भी कहा था उस वक्त कि हमारे जो कार्यकर्ता हैं वो एक एक पुजारी, साथ में हल्दी और मंगल सूत्र लेकर 14 फरवरी जिस दिन वैलेंटाइंस डे होता है उस दिन निकलेंगे। जहाँ जहाँ हमने देखा कि लड़का और लड़की इकट्ठे हैं, हम उनको सबसे नज़दीकी मंदिर में ले जाएंगे और उनकी शादी कर देंगे। ये होते हैं सेल्फ अपॉइंटेड ठेकेदार। पीटना इसलिए शुरू कर दिया कि उनका कहना था कि ये भारतीय परंपरा के खिलाफ है, भारतीय संस्कृति के खिलाफ है। जवाब में जो उनके नेता हैं Pramod Muthalik, महिलाओं ने बहुत ही शिष्ट जवाब भेजा, उनको गुलाबी रंग की चड्डियां भेज दी। जवाब में ये नहीं कि वो भी उनको डंडा लेकर उठाकर पीटना शुरू कर दे, भगवा गले में डालकर और भगवा के नाम पर गुंडागर्दी दिखाएं। उन्होंने गुलाबी रंग जो महिलाओं से जुड़ा होता है, चड्डियां भेज दी कि ये हमारी तरफ से आपको गिफ्ट है, महिलाओं की इज्जत करना सीखिए। बहुत से लोगों पर मुकदमा चला, करीब तीस जो बंदे, जो चालीस लोग थे उनमें से तीस एक्यूज थे, उनमें से दो की मौत हो गई और दो कोर्ट के सामने नहीं आए। बाकी 26 के 26 जो आरोपी थे उनको कोर्ट ने बरी कर दिया है और Pramod Muthalik उनको भी बरी कर दिया है। बरी करने का ये सिलसिला नया नहीं है, लोग जगह जगह बरी भी हो रहे हैं। जो सबूत है, दिख रहा है, बावजूद उसके उनके खिलाफ कोई एक्शन नहीं लिया, क्योंकि वीडियो को एडमिसिबल नहीं माना जाता कोर्ट ऑफ लॉ में, अदालत में उसे मंजूर नहीं किया जाता कि ये एक सबूत है, ये एक प्रमाण है। बहरहाल एक तरफ पचास हज़ार किसान जो बहुत ही अनुशासित ढंग से नासिक से लेकर मुंबई तक गए, दूसरी तरफ ये गुंडे जो श्री राम के नाम पर इन्होंने अपनी असलियत दिखाई, अपने संस्कार दिखाए, अपनी धार्मिकता दिखाई, इनको छोड़ दिया गया है। बहुत शर्म की बात है। हमें उम्मीद है कि कर्नाटक सरकार ऊपर की अदालत में जाएगी और इस फैसले को मंजूर नहीं करेगी। नमस्कार। आप देख रहे थे Jan Gan Man की बात। हमारी आपसे एक बार फिर इल्तिजा है कि आप YouTube पर जाएं और हमारा जो YouTube channel है द वायर News, उसको सब्सक्राइब करें और साथ में जो छोटी सी घंटी बनी हुई है उसको दबा दें, ताकि जब भी Jan Gan Man की बात का नया एडिशन आए वो आप तक पहुंच जाए, जो हफ्ते में चार दफे आता है, मंगलवार, बुधवार, वीरवार और शुक्रवार।